दोस्तों, आज के इस एनालिसिस वाले वीडियो में हम लोग जानेंगे कि क्या मार्केट अभी और नीचे तक गिरेगा या फिर मार्केट अगर ऊपर बढ़ेगा तो क्या लेवल होने वाला है। यानी कि बैंक निफ्टी में अगर आप देखो तो यहाँ पे क्या हो रहा है, बाइंग आ रही है फिर सेलिंग आ जा रही है, बाइंग आ रही है फिर सेलिंग आ जा रही है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि मार्केट एक रेंज में ही ट्रेवल कर रहा है। तो आने वाले समय में क्या लेवल होने वाला है, क्या रेजिस्टेंस होने वाला है, क्या सपोर्ट होने वाला है, वो हम चलिए इस वीडियो में जानेंगे। तो जितने लोग चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चलिए बिना समय गए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए मार्केट आज यहाँ पे कहीं गैप अप ओपन हुआ। गैप अप ओपन होने के बाद मार्केट क्या किया, मार्केट यहाँ पे थोड़ा सा जो अपना गैप था वो फिल किया। यहाँ पे देखो आप मार्केट गैप फिल किया, ये जो एरिया गैप था गैप फिल करने के बाद यहाँ पे नीचे साइड एक ट्रेंड लाइन था, सपोर्ट वगैरह बनाया और फिर मार्केट ऊपर साइड चला गया। ठीक है, प्रीवियस यहाँ पे प्रीवियस डे आप अगर देखो यहाँ पे थोड़ा सा मैं इसको इधर कर देता हूँ, ठीक है, थोड़ा सा मैं इधर कर दूँ तो यहाँ से मार्केट क्या किया है, थोड़ा सा इसको जूम आउट कर देता हूँ हल्का सा। तो यहाँ देखिए मार्केट यहाँ पे प्रीवियस यानी कि पिछले दिन जब यहाँ पे मार्केट चल रहा था तो ये एरिया नीचे ब्रेक नहीं कर पा रहा था, ठीक है, यहाँ पे ब्रेक नहीं कर पा रहा था। और वही एरिया यहाँ पे अगर आप देखो तो उसी एरिया के पास मार्केट ऊपर आज ब्रेक नहीं कर पा रहा था, यानी कि पिछले दिन मार्केट ऊपर से नीचे नहीं आ पा रहा था और आज मार्केट नीचे से ऊपर नहीं जा पा रहा था। तो यहाँ पे एक अच्छा लेवल था, अच्छा मोमेंटम था यहाँ पे ट्रेड करने के लिए डाउन साइड का, और यहाँ पे एक सेंटिमेंट भी था, यहाँ पे नीचे साइड से जब सपोर्ट लिया तो इस जगह पे से हम लोगों ने लाइव मार्केट में जो लाइव वीडियो हम लोग की चलती है उसमें हम लोगों ने कहीं यहाँ पे छोटा सा ट्रेड बनाया और थोड़ा सा प्रॉफिट लेके हम लोग यहाँ पे गए। ठीक है, उसके बाद मार्केट यहाँ पे देखो आप सर्टेन यहाँ पे एक रेंज बना के यहाँ पे कंसोलिडेट किया, देन मार्केट नीचे, फिर इसी ट्रेंड लाइन पे यहाँ पे इसी ट्रेंड लाइन पे फिर मार्केट ऊपर गया, फिर इसी ट्रेंड लाइन पे मार्केट फिर ऊपर गया और उसके बाद देन ये एरिया जो टूटा उसके बाद देन ये वापस से फॉल कर दिया गाइस। ठीक है, तो ये सारे लेवल अगर आपको सीखने हैं तो आप हमारे प्लेलिस्ट को जाके चेकआउट करिए, वहाँ पे ये सारी चीज़ें बताई गई हैं। जैसे कि ये आप देखो, ये जो कैंडल जब भी बनती है इस तरीके का जब भी कैंडल बनेगा तो आपको क्या करना है ये आपको पता होना चाहिए। ठीक है, तो आप इस पर आसानी से ट्रेड ले सकते थे। ठीक है, चाहे वो यहाँ पे हो, चाहे यहाँ पे हो, चाहे वो यहाँ पे हो, ठीक है, ये सारे कैंडल्स आप इसको देख के ईजिली आप इस पर ट्रेड प्लेस कर सकते हो, या फिर ये वाली कैंडल हो। ठीक है, तो इन सभी कैंडल को अगर आपको सीखना है तो आई बटन पे लिंक है, वहाँ पे जाके आप चेकआउट कर सकते हो और डिस्क्रिप्शन में भी दिया गया है, वहाँ से भी आप इसको सीख सकते हो। कैंडलस्टिक पैटर्न का पूरा एक हमने कोर्स लाया है, उस पर आप इसको जाके आसानी से सीख सकते हो और इसको आप अपने डेली ट्रेडिंग जर्नी में इसको यूज़ भी कर सकते हो। ये बहुत अच्छे से आपको काम करेगा। ठीक है, तो अभी फिलहाल हम लोग यहाँ पे लेवल्स देखते हैं, लेवल्स क्या होने वाले हैं गाइस। ठीक है, थोड़ा सा टाइम फ्रेम हम जरा बढ़ा लेते हैं यहाँ पे। ठीक है, टाइम फ्रेम हम यहाँ पे थोड़ा सा इंक्रीज करेंगे तो यहाँ पे आप लोग देखो मार्केट जब भी ऊपर जा रहा है तो मार्केट यहाँ पे नीचे जरूर आ रहा है। ठीक है, थोड़ा सा और हम लोग टाइम फ्रेम यहाँ पे बढ़ा लेते हैं, वन डे टाइम फ्रेम पे आ जाते हैं।
और ये जो अभी लाइन्स है इसको हम लोग हटा देते हैं। देखिए मार्केट जब भी मार्केट नीचे आ रहा है उसके बाद वापस पुल बैक हो रहा है, ठीक है। मार्केट नीचे आया, पुल बैक हुआ, फिर मार्केट नीचे आया, यहाँ पे देखो आप, फिर मार्केट पुल बैक हुआ, फिर मार्केट नीचे आया, फिर पुल बैक हुआ, फिर मार्केट नीचे आया, यहाँ पे एक डब्लू टाइप स्ट्रक्चर यहाँ पे बनाने की कोशिश कर रहा है। अभी भी हम लोग एक डब्लू टाइप स्ट्रक्चर का हम लोग वेट करेंगे गाइस, क्योंकि अगर ये स्ट्रक्चर अगर आया तो मार्केट काफ़ी हाई लगाने वाला है, ठीक है। आपका जो हाई का लेवल रहेगा वो काफ़ी बड़ा हो जाएगा, यानी कि 44,000 का आपका लेवल होने वाला है गाइस। ये थोड़ा सा लंबा प्रोसेस है, इसमें थोड़ा सा टाइम लगेगा, ये एक दिन में नहीं होने वाला है। एक चीज़ आप लोग अपने दिमाग से निकाल दीजिएगा कि एक दिन में हो जाएगा, ये एक दिन में नहीं होने वाला है। बस यहाँ पे अब जब भी मार्केट यहाँ पे सपोर्ट बनाएगा, या फिर वो सपोर्ट यहाँ हो thirty nine thousand, thirty nine thousand three hundred के आसपास सपोर्ट हो, या फिर 39,200 के आसपास सपोर्ट हो, या फिर 39,000 के आसपास सपोर्ट हो, ठीक है। इन्हीं तीनों में से कोई एक ऐसा सपोर्ट बनेगा जब मार्केट यहाँ पे यू टर्न लेगा यहाँ पे, ठीक है। यू टर्न लेगा तो आपको एक अच्छा खासा यहाँ पे ट्रेड देखने को मिलेगा। थोड़ा सा हम लोग जूम करके लेवल समझ लेते हैं कि अगर मार्केट सपोज करो ऊपर खुलता है तो क्या लेवल होने वाला है, ठीक है। देखिए गाइस, मार्केट अगर सपोज करो कि कल के दिन मार्केट यहाँ पे गैप अप खुल जाता है, ठीक है, गैप अप यहाँ पे खुलता है करीब इस लेवल के आसपास, यहाँ पे कहीं खुलता है, तो ये एरिया आपका एक सपोर्ट बना रहेगा गाइस, जहाँ पे मार्केट आज क्लोज किया है ये एरिया एक सपोर्ट बना रहेगा। और सपोर्ट पे जब यहाँ पे 15 मिनट की कैंडल, ठीक है गाइस, 15 मिनट की कैंडल जब यहाँ पे सपोर्ट बनाएगी और देन ऊपर साइड निकलेगी तो हम लोग यहाँ के लिए प्लान करेंगे, यानी कि 39,800 का टारगेट हम लोग के लिए सिंपल छोटा सा टारगेट रहेगा, ठीक है। अगर सपोज करिए कि सपोर्ट ब्रेक कर जाता है, ठीक है, मार्केट यहाँ सपोर्ट ब्रेक कर देता है तो डे लो यानी कि आज का जो लो है वो हम लोग का टारगेट यहाँ पे होने वाला है गाइस, ठीक है। पहला टारगेट ये हो जाएगा और दूसरा टारगेट हम लोग का अप्रॉक्स ये वाला एरिया हो जाएगा, यानी कि अगर मार्केट फॉल किया तो काफ़ी लंबा फॉल कर जाएगा, 38,900 या फिर 800 के आसपास का टारगेट हो जाएगा गाइस। ये चीज़ थोड़ा सा देखने वाली है मार्केट में, अगर आप लाइव स्ट्रीम में हमारे रहोगे तो वहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। तो ये छोटा सा लेवल यहाँ पे बैंक निफ्टी में बन रहा है। अब हम लोग देखेंगे निफ्टी में, निफ्टी में आखिर कौन सा लेवल बन रहा है यहाँ पे, तो निफ्टी का चार्ट हम लोग यहाँ पे ओपन कर लेते हैं। निफ्टी में भी सेम आप देखो तो यहाँ पे मार्केट क्या कर रहा है, मार्केट ऊपर जा रहा है फिर यहाँ पे नीचे आ जा रहा है, ठीक है। मार्केट यहाँ पे एक रेंज टाइप का फॉर्मेशन कर रहा है। आप देखो यहाँ पे मार्केट इस रेंज को ब्रेक नहीं कर पा रहा है, ये अभी तक ब्रेक नहीं कर पाया है गाइस, और ये आगे भी अभी कुछ दिनों तक यहाँ पे ये चलने वाला है, ठीक है। चाहे वो नीचे से आप ड्रॉ करो चाहे ऊपर से ड्रॉ करो, मार्केट ऊपर गया नीचे आया, फिर यहाँ कंसोलिडेट किया, ऊपर गया फिर नीचे आया, फिर ऊपर गया। यहाँ पे आप देखो, आप देखो सब आपके सामने है, कोई भी यहाँ पे चीज़ें हाइड नहीं है, सब आपके सामने दिख रहा है। मार्केट जब भी इस लाइन पे आ रही है, जब भी इस लाइन पे आ रही है तो यहाँ पे क्या कर रहा है मार्केट?
मार्केट यहाँ पे ऊपर चला जा रहा है, मार्केट यहाँ पे ऊपर चला जा रहा है, मार्केट यहाँ से ऊपर चला जा रहा है, मार्केट फिर यहाँ पे एक उसी लाइन पे है, तो यहाँ पे मार्केट थोड़ा सा कंसोलिडेट कर रहा है, ठीक है। और ये कंसोलिडेट का जो रेंज है यानी कि सेवनटीन थाउजेंड टू हंड्रेड और नीचे साइड में सिक्सटीन थाउजेंड नाइन हंड्रेड का जो एरिया है, ये एरिया ऊपर साइड का ये रेजिस्टेंस है और नीचे साइड का ये एक सपोर्ट है। ये सपोर्ट ना मार्केट को यहाँ पे बढ़िया नहीं मिल पा रहा है, इसीलिए बार बार ये ऊपर जाके फिर नीचे गिर जा रहा है, ठीक है। और जो ऊपर साइड रेजिस्टेंस है वो थोड़ा सा यहाँ पे रेजिस्टेंस तगड़ा हो गया है गाइस। तो आने वाले समय में जब तक ये रेजिस्टेंस या फिर सपोर्ट किसी एक तरफ ब्रेक नहीं करेगा तब तक मार्केट इसी रेंज में फंसा रहेगा। तो चलिए देख लेते हैं अभी फिलहाल मार्केट अगर सपोज करिए गैप अप खुलता है, ठीक है, यहाँ पे फिफ्टीन मिनट टाइम फ्रेम पे आ जाएंगे हम लोग। फिफ्टीन मिनट टाइम फ्रेम पे यहाँ पे हम लोग देखेंगे अगर मार्केट सपोज करिए गैप अप खुल जाता है, ठीक है, मार्केट अगर यहाँ पे आप देखोगे गैप अप खुल जाता है तो अगर इस रेंज के आसपास खुलता है, यानी कि इस रेंज के आसपास खुलता है तो देन वही एरिया रहेगा, ये वाला एरिया हम लोग का नीचे साइड सपोर्ट रहेगा, मार्केट नीचे आके फिर ऊपर जाएगा तो हम लोग का यहाँ पे एक ऊपर साइड का यहाँ से ट्रेड हम लोग कर सकते हैं, या फिर यहाँ से फिर नीचे साइड का हम लोग यहाँ पे ट्रेड प्लान कर सकते हैं, ठीक है। गैप अप खुलता है तो ये हम लोग करेंगे। अगर सपोज करो गैप डाउन खुल जाता है, ठीक है, सपोज करो यहाँ पे गैप डाउन खुल जाता है, करीब इस एरिया के आसपास कहीं खुल जाता है, ठीक है, यहाँ पे कहीं खुल जाता है, तो हम लोग को क्या करना होगा, ये एरिया और ये एरिया एक रेजिस्टेंस हो जाएगा, ठीक है, ये भी रेजिस्टेंस और ये भी रेजिस्टेंस, और देन नीचे साइड का हम लोग का जो टारगेट रहेगा वो ये रहेगा, यानी कि sixteen thousand eight hundred twenty five के अराउंड नीचे साइड का ये लेवल रहेगा और ऊपर साइड का हम लोग का ये लेवल रहेगा, ठीक है, यानी कि sixteen thousand nine hundred twenty five का ऊपर साइड रहेगा, यानी कि फिफ्टीन मिनट की कैंडल अगर ऊपर जाके क्लोज करती है तो देन हम लोग कॉल साइड में प्लान करेंगे। अगर इसी रेंज के नीचे आके क्लोज कर देती है, यानी कि ये एरिया रेजिस्टेंस है, इस रेजिस्टेंस के नीचे अगर क्लोज करती है फिफ्टीन मिनट की कैंडल तो देन हम लोग नीचे नीचे यहाँ पे इस टारगेट के लिए जाएंगे, ठीक है, इस टारगेट के लिए हम लोग फिर प्लान करेंगे। तो गाइज इस एनालिसिस वाली वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं किसी ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत।